इस वीडियो इज इस पॉंसर बाई पी एन मेमोरियल पाप्लिक स्कूल पढ़ाल गंच कोरगपुर तोड़े वियर गोईंग टू लर्न साइन्स फॉर्स चैप्टर आफ ग्लास फॉर्स पार्स आफ दा बॉडी कमान लेट्स स्टार्ट तो बच्चो आज हम लोग पॉर्ट आप बोडी पढ़ेंगे बाडी में कित् impressions पार्ट होते हैं इसके बारे में जानकारी गहेंके बाइए देकना हैं इस पीपेर मिस और हेर M起來 बाल हेल मिन्स क्या होता है बाल ठीक है इसके नीचे हम लोग आते हैं तो यह आई दिखाई दे रहा है यह क्या है आई इवाई आई मिन्स क्या होता है आख इसके नीचे आते हैं नोज नोज मिन्स क्या होता है नाख नोज मिन्स क्या होता है नाख फिर देखें यह वाला पार्ट ह माउथ इसको क्या कहते है माउथ मिन्स क्या होता है मुह अब दिखिए यह बच्चों यह वाला पार्ट दिखिए एन इसको कहते है निक निक मिन्स क्या होता है गर्दन और उसके नीचे यह है यह वाला पार्ट जो बच्ची का है shoulder कहते हैं उसको S-H-O-U-L-D-E-R shoulder shoulder means क्या होता है कंधा S-H-O-U-L-D-E-R shoulder means क्या होता है कंधा इसके नीचे देखें ये वाला पार्ट जो है बच्चे का है बेबी का C-H-E-S-T chest means क्या होता है छाती C-H-E-S-T chest means क्या होता है छाती फिर इसके बाद ये वाला पार्ट देखते हैं बेबी का stomach S-T-O-M-A-C-H stomach stomach means होता है पेट stomach means क्या होता है पेट तो बच्चों आईए नीचे हम लोग देखते हैं ये वाला पार्ट बेबी का ये इसको knee knee बोलते है K-N-W name means क्या होता है K-N-W इसके नीचे आते है leg leg means क्या होता है tongue leg means क्या होता है tongue इसके नीचे आते हैं ये वाला भाग देखते हैं ये वाला भाग जो है F-O-T foot means pair होता है foot means क्या होता है pair अब आएए इधर हम लोग देखते हैं बेबी का इधर वाला भाग देखते हैं, इसके हिप मिन्स कहते हैं, इसको कमर भी कहते हैं, और कुल्धा भी कहते हैं, हिप मिन्स कमर भी होता है, और कुल्धा भी होता है, अब हम लोग इस पाड को देखते हैं, बेबी के, इसको इल्बो कहते हैं, इल्बो मिन्स कहते हैं, यह वाला भाग बाह कहा जाता है अार्म ठीक है इसके बाद इसको हैं कहते हैं हेंड क्या होता है हाथ हैंड क्या ही ह में च्के की वारे में पढ़ेंगे यह हमारा जो बाला पार्ट इतना दिखाई दे़ रहा है बेबी का यह फेस होता है इतना भाग जो है हमारा जो है फेस होता है अब इसमें कितने भाग है देखते हैं ठीक है और इस वाले भाग को जो ये वाला भाग दिखाई दे रहा है ये ये हेड है क्या है हेड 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 मिन्स क्या होता है सीर हेड मिन्स क्या होता है सीर हेड हेड मिन्स क्या होता है सी अब देखें फेस में कितने पार्ट है देखते हैं फोरेड इसको क्या कहते है माथा फोरेड को क्या कहते है माथा फोरेड मिन्स क्या होता है माथा इसके बाद जो है ये देखें ये चिक इसको गाल कहते है चिक मिन्स क्या होता है गाल ये बेबी का गाल है TIME LIPS LIPS WORBS OATS chin ch Sand thuddhi इस धूड़ी महीं में संदने Yoom यह बच्चे का फेस में कित्ते पार्ट हुए है फोरेड हो गया चिख हो गया लिप adelante है, तराब्य के हमका यह यह जो समझते हैं, हम्हेंग ड्री जो हमारा फोर फिंगर इसको फोर फिंगर करते हैं यानि तरजनी अंगुली क्या कहते हैं तरजनी अंगुली अब इसको मिडल फिंगर यानि मध्यमिका यानि बीच की अंगुली मध्यमिका यानि बीच की अंगुली रिंग फिंगर यानि इसको अनामिका कहते हैं अनामिका अंगुली writer यह लीटिल फिंगर यहनी चोटी अंगुली अगर भी को फ्लम पलम मिन्स क्या होता है हत्यली फ्लम मिन्स क्या होता है हत्यली छिक्ट है तो हम लोगह Douk Curtain के बारे में जानकारी देरी इसको टॉय करते है टीओी ट्रेएrestaurim से यह पायर का अंगुली और यह Soul, Soul means क्या होता है, तलवा, S-O-E-L-E, Soul means तलवा होता है, और ये AD कहते हैं, इसको H-E-E-L, Heel, Heel means AD, इस परकार बच्चों हम लोग जो है, पार्टा बाड़ी, पूरे पार्ट को पढ़ें, और इस परकार हम लोग सरीर के भाग को पढ़ें, और समझें, और आप भी इसको ए झाल, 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